नमस्कार, Har Khabar देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सृष्टि शुक्ला और इस समय हम मौजूद हैं SarojiniNagar विधानसभा में, जो लखनऊ की सबसे हॉट सीट मानी जाती है और बीजेपी से प्रत्याशी RajeshwarSingh जी मैदान में हैं। बीजेपी ने RajeshwarSingh जी पर भरोसा जताया और इस समय हमारे साथ मौजूद है RajeshwarSingh जी की बड़ी बहन आभा सिंह। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका Har Khabar.
धन्यवाद।
आभा सिंह जी, इस बार RajeshwarSingh जी मैदान में है, बीजेपी ने भरोसा जताया है। मंत्री स्वाति सिंह जी का टिकट काट करके RajeshwarSingh जी को प्रत्याशी बनाया गया है। क्या कुछ उम्मीदें हैं आपकी?
देखिए, राजेश्वर जो है वो किसी नाम के मोहताज नहीं है। किसी, अ, अगर आप उनका प्रोफाइल देखिए तो इतने विद्वान, इतने पढ़े लिखे काबिल अफसर रहे हैं। वो ईडी में, यहाँ पे पुलिस में रहे, यही नहीं वो माइनिंग इंजीनियरिंग किए हुए हैं। उन्होंने पीएचडी ह्यूमन राइट्स में करी है, जेल राइट्स में करी हुई है, साथ ही साथ एलएलबी की भी डिग्री उनके पास है। तो वो पुलिस अफसर, ईडी अफसर, आप कहिए इंजीनियर, हर चीज उनकी काबिलियत उनके पास है। तो ऐसा काबिल आदमी अगर देश के लिए सेवा करना चाह रहा है तो मैं तो कहूंगी SarojiniNagar की जनता की किस्मत खुल गई कि उनको इतना काबिल प्रत्याशी मिला है जो उनकी हर बातों को समझेगा। और जो सबसे बड़ी ललकार राजेश्वर की है कि माफिया जेल में, अच्छे लोग सरकार में, तो मुझे लगता है इसी वजह से लोग जुड़े हैं। लोगों को कहीं ना कहीं दुखती नब्ज जो थी कि क्राइम जो था, बेटियां घर से निकलने में डरती थी, जो जिस तरह से क्राइम था उसको कंट्रोल करने के लिए, और अगर फिर साइकिल आती तो दोबारा वही क्रिमिनल सड़कों पे दिखते। तो मैं बड़ी बहन होने के नाते मैं बहुत खुश हूँ कि मैं जेंडर जस्टिस में बहुत काम करती हूँ, महिलाओं के हक के लिए बहुत, अ, काम करती हूँ। तो मुझे लगता है कि जब इस तरह के न-, नेता देश में होंगे तो हमारी बेटियां बहुत ही सेफ होंगी, बेटियां खुल के कॉलेज स्कूल जा सकेंगी और जो ये एक एक्सटॉर्शन इंडस्ट्री है उस पर रोक लगेगी, जो क्राइम है विमेन के अगेंस्ट उस पर रोक लगेगी। और इसीलिए मैं भी जो हूँ आज यहाँ पे राजेश्वर के कैंपेन में आपके साथ हूँ।
आभा जी, जिस तरीके से जब से RajeshwarSingh जी को प्रत्याशी बनाया गया है, जो युवा वर्ग के लोग हैं उन्हें बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं RajeshwarSingh जी से। युवा के लिए क्या कुछ प्राथमिकताएं रहेंगी और किस तरीके से कामकाज किया जाएगा?
देखिए, युवा एक्साइटेड है, मैं तो देख रही हूँ हर वर्ग का, अम, जो व्यक्ति है वो एक्साइटेड है। मेरी कल फ्रेंड ने एक पिक्चर भेजी राजेश्वर की मुख्यमंत्री योगी जी के साथ, और उसने लिखा कि मेरे दादाजी जो 95 इयर्स के हैं, रांची में रहते हैं, उन्होंने हमारे फैमिली ग्रुप पे वो फोटो डाली है। तो रांची में रहने वाला बुजुर्ग इंसान अगर राजेश्वर का फैन बन गया है तो चाहे बच्चे हों चाहे बुजुर्ग हों, सबको राजेश्वर पसंद है। और बच्चों के लिए मैं ये मैसेज दूंगी कि राजेश्वर का बार बार कहना है कि मैं इंडस्ट्रीज लाऊंगा, रोजगार लाऊंगा, और ये जो एम्प्लॉयमेंट की बात बच्चे कर रहे हैं इनके लिए मैं एम्प्लॉयमेंट भी खड़ा करूंगा। और सबसे बड़ी बात, राजेश्वर पैशनेट है, ईमानदार है, सच्चे हैं, और वो इतना बड़ा त्याग करके आए हैं। वो खुद अगर इस नौकरी में रहते तो ईडी के डायरेक्टर बनते, और पावर छोड़ के अगर कोई आ रहा है तो उसका मतलब कि वो बहुत ही सिंसियर है। और मैं इसलिए नहीं कह रही हूँ कि मैं उनकी बड़ी बहन हूँ, लेकिन मैंने उनके, क्योंकि अगर मैं कहूँ कि बड़ी बहन होने के नाते मैं तो परेशान भी थी कि ये क्यों छोड़ रहा है इतनी बड़ी नौकरी, जिस नौकरी के लिए आज भी दस लाख लोग एग्जाम देते हैं, जो यूथ है वो एग्जाम दे रहा है, वो राजेश्वर छोड़ रहे हैं। लेकिन राजेश्वर से बात करके मुझे तसल्ली है कि वो बहुत अच्छी पार्टी में आए हैं और ऐसी पार्टी जो सेफ्टी सिक्योरिटी की बात करती है, विकास की बात करती है। और यूथ के लिए यही मैसेज है कि खूब मन लगा के पढ़ो और सिर्फ नौकरी नहीं, अपना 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 स्वावलंबी बनो, सेल्फ इंडिपेंडेंट बनो, अपना काम शुरू करो और जो है देश के विकास के लिए country first. So that is my message to all the young people, that it should be country first, it should be nation first and then anything else.
आभा जी, मैं आपसे जानना चाहती हूँ, ऐसी कोई बात राजेश्वर सिंह जी की जो जनता को ना पता और लोग जानना चाहते हो, कोई खास बात आप उन्हें बचपन से जानती हैं?
देखिए, राजेश्वर को सब एनकाउंटर स्पेशलिस्ट बोलते हैं। राजेश्वर गोली चलाने में तो वो बहुत ही माहिर है, लेकिन एक चीज मैं बताऊंगी, घर के बच्चों से उनको बड़ा प्यार है, सब बच्चों को बहुत प्यार करते हैं। मैं जब यहाँ लखनऊ में डायरेक्टर थी, बेटी मेरी लमाटेनिया गर्ल्स का एंट्रेंस एग्जाम देने जा रही थी और मैं पापा के पास थी, राजेश्वर के पास थी, और उसके बाद ही हम निकले स्कूल जाने के लिए। स्कूल जब पहुंचे और टेस्ट शुरू होने वाला था, बेटी मेरी दस साल की थी, आज वो आईपीएस अफसर है, लेकिन वो ईशा जो आज आईपीएस अफसर है, वो उन्होंने कहा मैं पेंसिल बॉक्स लाना भूल गई। राजेश्वर गाड़ी उठाए और दस मिनट में पेंसिल बॉक्स लेके महानगर से लमाटेनिया पहुंच गए। मतलब ये राजेश्वर का कमिटमेंट है। अफसर थे लेकिन सब भूल के कि उनकी दस साल की नीस पेंसिल बॉक्स लेके एंट्रेंस एग्जाम देने नहीं गई, वो आज भी मैं याद करती हूँ। और मैं कहती हूँ जो अफसर एक दस साल की बच्ची के पेंसिल बॉक्स को लेके भाग के आ सकता है, तो वो तो देश के लोगों के लिए कहीं भी पहुंच सकता है।
बहुत बहुत शुक्रिया आभा जी, Har Khabar में अपनी बात रखने के लिए और हमसे बात करने के लिए। कैमरा पर्सन जगदीश के साथ मैं सृष्टि शुक्ला।